हॉस्टल की इमारत है ना बहुत ही देखने में पुरानी है, जैसे ये बहुत सदियों पुराना हॉस्टल है। डेढ़ बजे के पास इसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे इसके शरीर पर ना किसी ने बहुत ज़्यादा वजन रख दिया है, इसको बहुत हैवी फील हो रहा है और आजू बाजू का जो माहौल है ना इसको बहुत नेगेटिव लग रहा है। एकदम अजीब सी हवा चल रही है। इस कॉलेज में ना आग लगने वाली है। ये लोग फटाफट खिड़की में देखते हैं तो पता चलता है कि लाइब्रेरी में ना आग लग गई है। दोनों एक दूसरे का मुंह देखते हैं, एकदम चौंक जाते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता है। एकदम पर्टिकुलर सपना इसको आया, अजीब लगता है इन दोनों को। रात के वक्त यहाँ पर घुंघरूओं की आवाज आती है, किसी लड़की के चीखने की आवाज आती है। जो पूरा हॉस्टल है ना बहुत ही ज्यादा दहशत में आ गया। हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमन है। मैं आप सभी के मनपसंद यूट्यूब चैनल Kahani Rangmanch में आपका स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना मत भूलना ताकि आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का भयानक किस्सा। दोस्तों आज का जो किस्सा है ये बैंगलोर गर्ल्स हॉस्टल का किस्सा है। यहाँ पर ना एक पायल नाम की लड़की आती है। फर्स्ट टाइम पायल ना इस हॉस्टल में आती है। पायल देखती है कि जो हॉस्टल की इमारत है ना बहुत ही देखने में पुरानी है, जैसे ये बहुत सदियों पुराना हॉस्टल है। और ये जो हॉस्टल है ना छः मंजिला है। इस हॉस्टल की जो लिफ्ट है ना हमेशा बंद रहती है, चाहे प्रिंसिपल हो, प्रोफेसर हो, स्टूडेंट हो, सब लोग जो है ना सीढ़ियों का ही इस्तेमाल करते हैं। पायल को रहने के लिए ना थर्ड फ्लोर पर रूम मिलता है। पायल की एक रूममेट होती है जो कि इसकी सीनियर है, इसका नाम संगीता होता है। इस हॉस्टल का ना रूल होता है कि रात को दस बजे ना लाइट ऑफ हो जाती है। अब पहला दिन होता है, ये तो बहुत ज़्यादा थकी हुई होती है, पायल आराम से अपना दस बजे से पहले ही सो जाती है। अब ये अगला दिन होता है, अगला दिन ये अपना जो भी काम रहता है पूरा काम करती है। रात का वक्त होता है, खाना वगैरह खाती है। जैसे ही दस बजते हैं ना तो हॉस्टल की जो लाइट है बंद हो जाती है। सब लड़कियां अपना सोने के लिए चली जाती हैं, ये भी सो जाती है। फुट से इसको नींद आ जाती है। सोते सोते ना लगभग डेढ़ बजे के पास इसको ऐसा महसूस होता है कि जैसे इसके शरीर पर ना किसी ने बहुत ज़्यादा वजन रख दिया है, इसको बहुत हैवी फील हो रहा है और आजू बाजू का जो माहौल है ना इसको बहुत नेगेटिव लग रहा है। एकदम अजीब सी हवा चल रही है और इसके शरीर में ना एक सनसनी सी छा गई है। पूरा इसका शरीर कांप रहा है, इसके मुंह से आवाज भी नहीं निकल रही है, पसीने पसीने है। पायल डर के मारे अपनी आंख नहीं खोल रही है। ये क्या करती है ना, काफी अपना हिलने की कोशिश कर रही है लेकिन हिल नहीं पा रही है। तो फाइनली ये ना प्रार्थना करना स्टार्ट कर देती है। जैसे जैसे प्रार्थना करती जा रही है ना इसको ऐसा महसूस हुआ कि जैसे इसके शरीर में से वजन निकल गया है।
अब ना एकदम धार देने ठंडी हवा चली, इसको छू के निकल गई। ये क्या करती है, फट से उठती है और अपनी सीनियर को उठाती है, संगीता को। ये बोलती है दीदी मेरे को ना ऐसा ऐसा फील हुआ। जो संगीता होती है बहुत ज़्यादा नींद में होती है, तो संगीता ना पायल को बोलती है तुझे कोई ना कोई ज़रूर बुरा सपना आया होगा जिसकी वजह से तुझे ऐसा फील हुआ है, सो जा सो जा सो जा। अब ना पायल को डर के मारे नींद नहीं आ रही है। ये काफ़ी टाइम जागती है, सुबह के लगभग चार बजे के पास ये सोती है। फिर से अगला दिन आता है, ये कॉलेज जाती है, पढ़ाई लिखाई जो भी इसका करना रहता है सारी चीज़ें करती है। रात का वक्त होता है, लाइट बंद हो जाती है, ये सो जाती है। सोते सोते ना इसकी जो सीनियर संगीता है उसको ऐसा लग रहा है कि जैसे रूम में ना कोई बड़बड़ा रहा है, उसको बड़बड़ाने की आवाज़ आती है। वो इधर उधर देखती है, कुछ नज़र नहीं आता। जब पायल के फेस के पास आती है ना तो देखती है पायल जो है ना नींद में कुछ बड़बड़ा रही है। संगीता फटाफट पायल को उठाती है और बोलती है कि क्या हो गया, तू नींद में क्या बोल रही है। तो जो अपना पायल होती है ना वो बोलती है दीदी इस कॉलेज में ना आग लगने वाली है। तो संगीता बोलती है ये क्या बोल रही है तू, आग लगने वाली है। तो पायल बोलती है हाँ, मेरे सपने में ना एक लड़की है जिसकी उम्र लगभग बाईस साल की थी, उसने बहुत मेकअप किया हुआ था, ज्वेलरी पहनी हुई थी, देखने में वो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। उस लड़की ने मेरे ना सपने में आके बोला कि यहाँ पर आग लगने वाली है। ये ना दोनों बातें कर ही रहे होते हैं, इतने में ना लोगों की चिल्लम चिल्ली की आवाज़ आती है। ये लोग फटाफट खिड़की में देखते हैं तो पता चलता है कि लाइब्रेरी में ना आग लगी है, शॉर्ट सर्किट हुआ जिसकी वजह से आग लगी है। दोनों एक दूसरे का मुंह देखते हैं, एकदम चौंक जाते हैं कि ऐसे कैसे हो सकता है, एकदम पर्टिकुलर सपना इसको आया, अजीब लगता है इन दोनों को। अब क्या होता है, अगला दिन होता है। अगला दिन होता है ना तो एक लड़की के रूम से ना जोर से चीखने की आवाज़ आती है। सब लड़कियां उसके रूम में जाती हैं तो वो लड़की बताती है कि मुझे ना किसी ने बालों से खींच कर धार देने नीचे फेंक दिया है। उस लड़की के बाल खुले होते हैं। अब ना ये कॉलेज में बात फैल जाती है कि रात के वक्त कोई भी लड़की यहाँ पर बाल खुले ना रखे। बहुत सारे ऐसे किस्से होने स्टार्ट हो गए थे। जो जो लड़की अपने ना रात के वक्त बाल धोती थी, जब बाल खुले रखती थी, कोई ना कोई उसको ना आकर धार देने बालों से खींचता था और नीचे फेंक देता था। रात के वक्त यहाँ पर घुंघरूओं की आवाज़ आती है, किसी लड़की के चीखने की आवाज़ आती है। जो पूरा हॉस्टल है ना बहुत ही ज़्यादा दहशत में आ गया। अभी ना पायल लोगों से पूछती है कि ऐसा क्या हुआ था इस हॉस्टल में। जो पायल होती है ना इस हॉस्टल की हिस्ट्री जानने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखती है। वो कई लोगों से बात करती है तो उसको ना पता चलता है कि यहाँ पर आज से बीस साल पहले ना एक लड़की रहती थी जिसका नाम सुलक्षणा था। सुलक्षणा ना यहाँ पर ट्रेनिंग तो लेती ही लेती थी, लेकिन वो बार गर्ल का भी काम करती थी। किसी को नहीं पता था कि ये लड़की बार गर्ल का काम करती है।
एक बार क्या हुआ, वो ना रात के वक्त काम करके जैसे ही इस हॉस्टल में आई ना तो उसके पीछे गुंडे लग गए। वो जो गुंडे थे ना, वो गुंडों ने क्या किया, इस लिफ्ट के अंदर ना सुलक्षणा के साथ गलत काम किया और सुलक्षणा को ना जान से मार डाला। वो जो गुंडे थे कभी भी पकड़े नहीं गए। पुलिस ने काफ़ी तहकीकात की लेकिन वो गुंडे कभी भी हाथ में नहीं आए थे। अब ऐसा माना जाता था कि सुलक्षणा की जो आत्मा है ना इस लिफ्ट में भटकती है। कोई भी बंदा इस लिफ्ट में जब जाता था ना वो पजेस्ट हो जाता था। तो फाइनली ये लिफ्ट बंद कर दी है। अब सुलक्षणा की आत्मा है ना कॉलेज के इधर उधर भटकती है, कोई ना कोई रूम में भटकती है, कभी हॉल में भटकती है, कभी लाइब्रेरी में आ जाती है। डे बाय डे ना ये जो दुर्घटनाएं थी बढ़ती गई बढ़ती गई, लड़कियों में दहशत आ गई। सब लड़कियां बोलती है कि हम लोग ऐसा करते हैं, यहाँ से अपना बंद करते हैं हॉस्टल और दूसरी जगह पढ़ाई करने के लिए जाते हैं। अब ना ये सब बातें जो थी प्रिंसिपल तक पहुंची गई। प्रिंसिपल ने क्या किया, पूरा जो हॉस्टल था ना शिफ्ट करवा दिया गया। अब ये जो हॉस्टल था ना इस जगह पर आज की तारीख में एक पार्क बन गया है। तो दोस्तों मेरा मानना ये है कि औरतें कभी भी सुरक्षित नहीं रही हैं, ना कल थी ना आज है और ना ही आने वाले टाइम में रहेंगी। जिसको मेरी बात का बुरा लगाना है लगा ले, लेकिन जो सत्य है वो कभी बदल नहीं सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे और एक भयानक किस्से के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम।